रामरास्थाना चेतर के गाउं आलंपूर गंग नहरपुल के समीप पांच दिन से लापता युवक का मिला शाव परिजनों में मचा कोह राम नमस्कार, EFT News 24 में आपके साथ मैं हो सिम्रन कौर जन्दपद मुजफर नगर के रामरास्थाना चेतर के गाउं देवल निवासी अमरित 25 अगस्त की देर रातरी से अपनी क्रिशी फोर्म से संदिग्ध परिस्तितियों में लापता हो गया था जिसकी गुमशुदगी मृतक के परिजनों ने रामरास्थाने में दर्श कराई थी सोमबार की सुबह गाउं आलंपुर गंग नहरपुल के समीप एक रहगीर ने पुलिस को सूचना देकि नहर में किसी अज्यात व्यक्ति का शौपड़ा हुआ है जिसके चलते सूचना मिलते ही रामरास्थाना ध्यक्ष मुकेश सोलंकी ने मौके पर पहुँच कर पांस दिन पूर्व लाबता हुए अमृत के परिजनों को बुला कर शिनाख्त कराई तो वह शव अमृत का पया गया शव मिलने से मृतक के परिजनों में कोहराम मच गया शव का एक हाथ गायब होने के कारण परिजनों ने मौके पर पहुचकर हत्या की आशंका के चलते काफी देर तक हंगामा किया फुलिस ने परिजनों को समझा कर शांत किया और शव को पोश्माटम के लिए भेजा पुलिस ने गाउनिवासी दो लोगों को पूछताज के लिए हिरासत में भी लिया है ऐसो मुकेश सुरंकी नी बताया कि परिजनों ने पोश्ट मांठम रिपोर्ट आने के बाद निर्णे रेने की बात कही है UFT News 24 के लिए मुजफर नगर से महम्मद फरीद अंसारी के रिपोर्ट